नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, पाकिस्तान के अंदर मौजूद रूसी दूतावास ने ये खुद जानकारी दी है कि रूसी गुड्स का जो पहला ट्रक है वो पाकिस्तान पहुंच चुका है। मतलब जो ये रूसी ट्रक पाकिस्तान पहुंचे हैं, इनके अंदर अलग-अलग प्रकार के उपकरण भरे हुए हैं, जैसे कि ऑटोमोबाइल के स्पेयर पार्ट, कपड़े, खाने पीने की चीज़ें, अन्य प्रकार की दवाइयाँ, वस्तुएं, इन सब चीज़ों से भरे हुए हैं ये ट्रक। और पाकिस्तान को ये चीज़ें एक्सपोर्ट की हैं रशिया ने। इतना ही नहीं, इसी ट्वीट के अंदर ये भी बताया है रूसी एम्बेसी ने कि जी पाकिस्तान और रूस के बीच होने वाला जो व्यापार है वो इस साल 50% से भी ज़्यादा बढ़ चुका है, जो बहुत ही ज़्यादा एस्ट्रोनॉमिकल नंबर्स हैं। और इस वजह से रूस पाकिस्तान का व्यापार अब करीबन 760 मिलियन डॉलर पर पहुंच चुका है। और अगर भारतीय रुपए में बात करें तो ये व्यापार लगभग 6000 करोड़ रुपए को भी क्रॉस कर चुका है। और आने वाले कुछ ही महीनों में आप देखोगे कि ये वन बिलियन डॉलर यानी कि 8000 करोड़ रुपए के मार्क को भी पार कर जाएगा। और आने वाले 3-4 सालों में इसे आप 3 गुना से भी ज्यादा बढ़ते देखोगे। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूं, इसका कारण है TIR convention, मतलब कि ट्रांसपोर्ट इंटरनेशनल रूट कन्वेंशन। दरअसल आपको याद होगा, अब से कुछ महीने पहले मैंने आपको खबर दी थी कि रूस के विदेश मंत्री और कई बड़े अधिकारियों ने पाकिस्तान का दौरा किया था और उस समय इन्होंने एक बहुत ही बड़ा एग्रीमेंट साइन किया था TIR। उस समय भारत में इसको लेकर बातचीत नहीं हुई थी, लेकिन मैंने आपको तभी बताया था कि ये TIR agreement आने वाले समय में भारत को बहुत परेशान करेगा। और इसका कारण ये है कि अभी तक रूस और पाकिस्तान के बीच में जितना भी व्यापार होता था वो सभी समुद्री मार्गों के जरिए होता था और समुद्री मार्गों पर हमेशा अमरीकी सरकार का पहरा रहता है। वहां पर अगर रूस और पाकिस्तान व्यापार करने की कोशिश करते हैं तो अमेरिका पाकिस्तान पर कठोर प्रतिबंध लाद सकता है और पूरी उम्मीद है कि पाकिस्तान को FATF की ग्रे लिस्ट या ब्लैक लिस्ट में भी डाल दे। और इसीलिए पाकिस्तान अभी तक रूस के साथ ज्यादा व्यापार नहीं कर पाता था। उधर रूस को भी खतरा रहता था कि अगर हम ज्यादा व्यापार करेंगे तो कहीं भारत नाराज ना हो जाए। लेकिन इसी का सोल्यूशन निकाला है पाकिस्तान और रूस ने। इन्होंने TIR agreement sign किया और इसीलिए इस TIR agreement के जरिए अब ये लोग समुद्री मार्गों के जरिए नहीं बल्कि मध्य एशियाई जो देश हैं, कजाकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, इनके जरिए जो सड़क के रास्ते हैं वहां से व्यापार किया करेंगे और उसे ट्रैक कर पाना बहुत ही ज्यादा मुश्किल काम है। इवन अमेरिका भी इसे ट्रैक नहीं कर सकता। इसी वजह से इनका व्यापार अब आने वाले समय में बहुत तेजी से बढ़ेगा। और अगर आप इस मामले को और अच्छे समझना चाहते हो ना, तो इस मामले को आप कंपेयर करो उत्तर कोरिया से। दरअसल उत्तर कोरिया पर भी बहुत सारे कठोर प्रतिबंध लगे हुए हैं। ऐसे में उत्तर कोरिया के साथ जो भी व्यापार करता है उस पर अमेरिका तो छोड़ो, यूनाइटेड नेशन के कठोर प्रतिबंध लागू होते हैं। ऐसे में उत्तर कोरिया को ज़िंदा रखने के लिए चीन क्या करता है कि समुद्री रास्तों से नहीं, बल्कि जमीनी रास्तों से मदद पहुंचाता है और अलग अलग तरीकों से उत्तर कोरिया को सप्लाई देता रहता है। और इस सप्लाई को ना तो अमेरिका, ना ही यूनाइटेड नेशन पकड़ पाते हैं। अब कुछ ऐसा ही होगा रूस और पाकिस्तान के मामले में भी, बस फ़र्क इतना है कि यहाँ पर जो प्रतिबंध है वो छोटे देश पर नहीं, बड़े देश रूस पर लगे हैं और इसीलिए दोनों प्रतिबंधों को दरकिनार करने के लिए ये रास्ता अपना रहे हैं। हालाँकि अब आपका सवाल होगा कि इस व्यापारिक साझेदारी से क्या भारत को खतरा है? तो देखिए, व्यापार से भारत को खतरा नहीं है। खतरा इस बात से है कि जो ये व्यापारिक साझेदारी है आने वाले समय में मिलिट्री साझेदारी में ना बदल जाए, क्योंकि अक्सर ऐसा ही होता है जब दो देशों के बीच में कोई संबंध नहीं होता तो पहले वो व्यापार के रास्ते अपने संबंध सुधारते हैं और फिर उसे मिलिट्री लेवल तक ले जाते हैं। और इसका सबसे प्राइम एग्जाम्पल भारत अमेरिका के संबंध ही हैं। सन 2000 तक भारत अमेरिका के संबंध अच्छे नहीं थे, लेकिन धीरे धीरे दोनों देशों ने व्यापारिक रिश्ते सुधारे और अब बहुत ही ज़्यादा एडवांस लेवल के मिलिट्री रिलेशन भी भारत अमेरिका के बीच में कायम हो चुके हैं। भारत नहीं चाहेगा कि यही चीज़ पाकिस्तान और रूस के साथ हो, और इसीलिए यहाँ पर भारत अमेरिका दोनों को मिलकर काम करना होगा। जहाँ पर अमेरिका पाकिस्तान को रोके, वहीं भारत रूस को रोकने की कोशिश करे, तभी ये चीज़ मुमकिन है। हालाँकि इस पूरे मामले पर आपका क्या मानना है कमेंट करके जरूर बताएगा। Thank you very much for watching video.